दोस्तों मैं हूँ मैक और आप देख रहे हैं दा करंसी करेक्टर यूटूब चैनल और आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हूँ महानाना प्रताब जी के पॉट्रेट पे बनाये जाने वाले 5 रुपे के कमेरिटिफ कोईन के बारे में तो वीडियो को मेरे साथ आखिर तक जरूर देखिए चलिए दोस्तों हम वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पेरे तो मैं आप लोगों को बता दूँ महाना प्रताब जी के बारे में महाना प्रताब जी का नाम था महाना प्रताब सिंग सिसोधिया इनका पूरा नाम था और इह 9 माई 1540 में कुंबल गड़ किला में पेदा हुए और दोस्तों इनकी मुरुत्ती 19 जनवरी 1597 में हुई दोस्तों इनके पिता का नाम उधे सिंग था और इनकी माता का नाम महरानी जेवंता बाई था दोस्तों इन 13th King of Mavera राहिस्थान रहे और दोस्तों आप हम वापस बात करते हैं सिक्के के वारे में और इस सिक्के के वारे में आपको बताते हैं इसकी value और पूरी details दोस्तों इस सिक्के को 12-3 में ढाला गया और इसका जो weight है वो 4.95 ग्राम है diameter 25 mm का है और इसका जो metal है वो FSS है ferritic stainless steel से सिक्के को ढाला गया था edges का plan है circular shape है इस सिक्के का तो इस सिक्के के mint की बात करें तो इस सिक्के को इंडिया के 2 mint में जारी किया गया था जिसमें Bombay और हैदराबाद शामिल है दोस्तों Bombay का जो mint mark है वो diamond है और हैदराबाद का star mint mark है तो दोस्तों अब हम इस सिक्के के observe और river site के बारे में बात कर लेते हैं इस सिक्के के observe site में आपको बीच में अशोक स्तंप उसके नीचे सत्यमयव जयत हिंदी में लिखा दिखाई देगा और सबसे नीचे आपको रुपिय का अंक नज़र आएगा और दोनों तरफ हिंदी वे इंग्लिश में भारत और रुपिय लिखा नज़र आएगा और दोस्तों river site की बात करें तो river site में आपको बीच में महाराना पृताप का portrait नज़र आएगा और साथी साथ महाराना पृताप हिंदी और इंग्लिश में भी लिखा नज़र आएगा और सबसे नीचे इसकी year लिखी है जो minting year है सिक्के की 2003 और महाराना पृताप की birth date और died year लिखी हुई है जो के 1540 और 1597 वे है तो दोस्तों बात करें इस तरह के सिक्कों की तो अगर आपके आज दोनों ही mint में कोई भी mint का सिक्का है तो आपको इसकी कीमत 15 रुपे से 30 रुपे तक ही मिल पाईगी डिपेंट करता है कंडिशन पर अगर आपकी कंडिशन अच्छे होगी तो कीमत भी आपको ज़्यादा मिलेगी और दोस्तों लास्ट में मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ कि आपको सिक्कों कहां बेचना है आप एक्जिविशन्स में बेच सकते हो एक्जिविशन्स लगते रहते हैं दिली में लग जाता है कई वार भुसी जगां लगते रहते हैं लेकिन अभी फिलाल एक्जिविशन्स कैंसल होगा है क्योंकर लॉक्टाओन चल रहा है और दोस्तों आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट करके जरूर पूछिए मिलता हूँ मैं आप सभी से किसी और वीडियो में तब तक के लिए जेहिन जे भारत